Hello friends, welcome again to my channel learn geography. आज हम लोग बेसिक क्लास स्टार्ट करने वाले हैं। Geography के कुछ बेसिक जो फैक्ट्स हैं और कुछ इम्पॉर्टेंट जो चीज़ें हैं उसको हम लोग समझने वाले हैं कि इनमें एक सबसे इम्पॉर्टेंट जो बेसिक क्लास का जो सबसे इम्पॉर्टेंट बेस है वो है latitude एंड longitude, यानी अक्षांश और देशांतर। तो अक्षांश और देशांतर रेखा जो होती है वो क्यों खींची गई, इनकी डिस्टेंस कितनी होती है और किस रेखा को अक्षांश रेखा कहते हैं और किस रेखा को देशांतर रेखा कहते हैं, तो इन सारी चीज़ों को आज हम लोग समझने वाले हैं वन बाय वन करके। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आज का टॉपिक है latitude एंड longitude यानी अक्षांश और देशांतर। तो इसकी सबसे पहला है कि इसको क्यों खींचा गया और ये कैसी लाइन है। पहले ये समझ लें कि latitude और longitude यानी अक्षांश और जो देशांतर रेखा है वो इमेजिनरी इमेजिनरी लाइन है, यानी कि काल्पनिक रेखा है। ये वास्तविक रेखा नहीं है, बल्कि ये ग्लोब पर खींची गई एक इमेजिनरी लाइन है। और हमारा जो ग्लोब है, आप इसको ग्लोब पर समझें, ये जो हमारा ग्लोब है इस इसको इस तरह से जो खींची गई रेखा आपको दिखती है, जो पृथ्वी के सर्कुलर गोल गोल घूमती हुई जो रेखा है, इसे अक्षांश रेखा कहते हैं। अगर आप इसको गौर से देखें तो बहुत सारी चीज़ें इससे आप समझ सकते हैं। ये जो है पृथ्वी, जो हमारा अर्थ है, वो ऊपर नीचे से चपटा है और बीच में निकला हुआ है। तो ये जो पहली लाइन है जिसको इक्वेटर कहते हैं, जो अर्थ के बीचों बीच है सेंटर पार्ट में, तो ये जो है ये सबसे बड़ी लाइन है क्योंकि बीच का भाग निकला हुआ है। और जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ बढ़ते जाते हैं तो ये जो लाइन है वो छोटी होती जाती है। आइए इसको समझते हैं हम लोग बोर्ड पर। आ, सबसे पहली बात कि ये काल्पनिक रेखाएं हैं जो किसी भी स्थान या किसी भी जगह को लोकेट करने के लिए इस आ, रेखा को बनाया गया है। तो उत, सबसे पहली जो लाइन है वो क्या है, ज़ीरो डिग्री, जिसको हम लोग इक्वेटर या भूमध्य रेखा कहते हैं। ये ज़ीरो डिग्री के आप ऊपर जाएंगे और नीचे जाएंगे, तो जब आप ऊपर जाएंगे तो इसको कहते हैं नॉर्थ और जब नीचे जाएंगे तो इसको साउथ कहते हैं। ये पृथ्वी क्या है, एक गोला है और ये इक्वेटर जो है इसको टू पार्ट में डिवाइड कर देता है, यानी को गोला को आधा आधा कर देता है, इसीलिए इसको हिंदी में गोलार्ध कहते हैं, जबकि इंग्लिश में इसको हेमिस्फीयर कहते हैं। ऊपरी पार्ट को नदर्न हेमिस्फीयर, दक्षिणी पार्ट को सदर्न हेमिस्फीयर कहा जाता है। नदर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हेमिस्फीयर। तो ज़ीरो डिग्री से जैसे जैसे आप ऊपर जाएंगे और जैसे जैसे नीचे आएंगे तो ये जो अक्षांश रेखाएं हैं वो उनका डिस्टेंस जो है, ये उनका जो गोलाकार है वो क्या होगा, वो कम होता जाएगा। यानी सबसे बड़ी जो अक्षांश रेखा होगी वो कौन सी होगी, जो ध्रुव के पास है, यानी कि विषुवत रेखा। और जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ जाएंगे या नीचे की तरफ बढ़ते जाएंगे, अक्षांश रेखाएं क्या होंगी, साइज़ में छोटी होती जाएंगी। अंततः यानी कि एट लास्ट जो है ये पोल के पास पहुंचकर अक्षांश रेखा एक रेखा ना होकर बल्कि एक पॉइंट यानी कि बिंदु हो जाता है। ये देखिए ऊपर की तरफ क्या कहलाएगा, ये नॉर्थ पोल, जो नॉर्थ पर है वो नॉर्थ पोल यानी कि एनपी, और जो साउथ पर है उसको कहते हैं एसपी यानी कि साउथ पोल, दक्षिणी ध्रुव। अब है ये कि अक्षांश कहते किसके और अक्षांश रेखा क्या है। तो देखिए ये हमारा अर्थ है, अर्थ के बीचों बीच हमने ये इक्वेटर इमेजिनरी लाइन खींचा। तो पृथ्वी के जो गर्भ हुआ यानी कि पृथ्वी के सेंटर में, यानी कि इस इक्वेटर के सेंटर पार्ट में से अर्थ के किसी भी प्लेस पर कोई भी एक प्लेस ले लेते हैं, जैसे हमने ये, ये प्लेस लिया, यहाँ से इसके सेंटर से जो खींची गई लाइन होती है जो एक एंगुलर डिस्टेंस बनाती है उसी को अक्षांश कहते हैं। यानी कि केंद्र से किसी भी स्थान पर जो एंगुलर डिस्टेंस बनता है उसको latitude यानी कि अक्षांश कहते हैं। जबकि उसी प्लेस के पैरेलल में ये जो प्लेस हमने देखा ये एक एंगल बनाता है, मान लीजिए कि इसने 10 डिग्री का एंगल बनाया, तो इस, इस पॉइंट्स के पैरे, जो हमारा इक्वेटर है उसके पैरेलल में जो लाइन खींची जाती है वो latitude लाइन कहलाती है। यानी कि अक्षांश एक अलग चीज़ है और अक्षांश रेखा एक अलग चीज़ है। ये अक्षांश हो गया और इसके पैरेलल में, इक्वेटर के पैरेलल में जो लाइन खींची गई इसको क्या कहेंगे हम लोग, अक्षांश रेखा। तो ये कितने डिग्री की अक्षांश रेखा हो गई, 10 डिग्री की। इसी तरह मान लीजिए कि हमने यहाँ पर एक पॉइंट ले लिया और यहाँ से, ए, सेंटर से हमने एक लाइन खींचा, तो इसने बनाया 40 डिग्री का एंगुलर डिस्टेंस। तो ये और इसके पैरेलल में हमने इक्वेटर के पैरेलल में एक लाइन खींच दिया, तो इस तरह से ये 40 डिग्री की अक्षांश रेखा बनी। तो हम लोगों ने अक्षांश रेखा को समझा कि अक्षांश रेखा एक ऐसी काल्पनिक रेखा है जो उत्तर से दक्षिण की ओर बढ़ती जाती है। किधर बढ़ती है ये? नॉर्थ और साउथ की ओर बढ़ती जाती है और भूमध्य रेखा के पैरेलल खींची जाती है, भूमध्य रेखा के समानांतर। जैसे ये देखिए, ये, ये अक्षांश रेखा है, आपके पास ग्लोब हो तो उसमें देखें और नहीं तो आप मैप में भी देखें। अक्षांश रेखाएं असल में रेखा ना होकर के क्या है, ये देखिए, देख रहे हैं ये रेखा, ये लाइन क्या कहलाती है, latitude लाइन। अक्षांश रेखा जो रेखा ना होकर के क्या है, एक सर्कल है, यानी कि आप जितना सामने देख रहे हैं उतना पीछे भी है। मैंने ग्लोब में दिखाया, ये इस तरह से घूमी हुई एक लाइन, रेखा ना होकर के क्या है, एक वृत्ताकार वृत्ताकार है वो। तो ये अक्षांश को हमने समझा। अब ये है कि एक अक्षांश से दूसरे अक्षांश की दूरी क्या होती है, इसको आप फिर से समझें। एक अक्षांश यानी कि ये ज़ीरो डिग्री हो गया हमारा इक्वेटर। यहाँ से अगर मान लीजिए कि ये एक डिग्री अक्षांश रेखा है, एक डिग्री की अक्षांश रेखा है, तो इक्वेटर से इसका डिस्टेंस जो है कितना होगा, 111 किलोमीटर। यानी कि एक डिग्री अक्षांश रेखा जो है 111 किलोमीटर डिस्टेंस को इंडिकेट करती है। तो टोटल कितनी अक्षांश रेखाएं हैं? अक्षांश रेखा जो है प्रत्येक एक डिग्री पर खींची गई है, तो टोटल कितनी अक्षांश रेखा होनी चाहिए? ये देखिए, ये मैंने यहाँ दूर से एक लाइन खींच दी। अब ये बताइए कि ये कितने डिग्री का कोण होता है, तो 90 डिग्री का। 90 डिग्री का कोण इधर हुआ तो कितनी अक्षांश रेखा हो गई एक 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 डिग्री के डिस्टेंस पे, तो 90। और इधर भी 90 डिग्री का एंगल बनता है, तो फिर इधर भी 90 अक्षांश रेखाएं हो गई, तो 90 प्लस 90 इक्वल टू हो गया 180। और एक और अक्षांश रेखा बच जाती है, वो क्या है, ये विषुवत रेखा, भूमध्य रेखा, इसको मिलाकर हो जाता है 181, यानी कि टोटल 181 यानी 181 अक्षांश रेखाएं खींची गई है। अब आगे समझते हैं कि कुछ ऐसी अक्षांश रेखाएं हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसे ज़ीरो डिग्री का इक्वेटर विषुवत रेखा, भूमध्य रेखा भी जिसे कहते हैं। दूसरा है tropicofcancer यानी कि कर्क रेखा, ये साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश में स्थित है, और जबकि tropicofcaprocon जो साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश में स्थित है। जब हम लोग टेम्परेचर पढ़ते हैं अर्थ का और क्लाइमेट्स पढ़ते हैं, तो उसमें हम लोग एक वर्ड यूज़ करते हैं कि जब उत्तरी गोलार्ध पर धुर सॉरी उत्तरी गोलार्ध पर जब सूर्य सीधा चमकता है, डायरेक्ट सनलाइट जब नदर्न हेमिस्फीयर पर पड़ता है, तो उसे सूर्य का उत्तरायण होना कहते हैं। तो इसका मतलब क्या होता है कि साढ़े तेईस डिग्री एंगल पर जब सूर्य सीधा चमकता है, तो साढ़े तेईस डिग्री पर ही क्यों चमकता है? अभी आप ग्लोब को फिर से देखें, ये ग्लोब जो है ये कैसा है, ये सीधा नहीं है, ये पृथ्वी जो है इस पर झुकी हुई है। हमने सोचा कि इसको ऐसे झुका हुआ क्यों बनाया गया, क्योंकि पृथ्वी अपने एक्सिस पे, ये जो पृथ्वी का एक्सिस है उस पर साढ़े तेईस डिग्री झुक कर सूर्य के चारों तरफ चक्कर काटती है, सीधी नहीं घूमती है, बल्कि साढ़े तेईस डिग्री इसका झुकाव अपने एक्सिस पर है। इसलिए साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांश पर पृथ्वी पर क्या होता है कि सूर्य की किरणें साल में दो बार सीधी चमकती हैं। इसलिए tropicofcancer और tropicofcaprocon दो इम्पॉर्टेंट जो है वो अक्षांश रेखाएं हैं।
और 90 डिग्री पर पहुंचकर यहाँ पे उत्तरी ध्रुव और 90 डिग्री साउथ में यहाँ दक्षिणी ध्रुव स्थित है। तो हम लोगों ने इसको समझ लिया है कि अक्षांश रेखाएं क्या होती हैं और इनका इम्पोर्टेंट इसलिए है, इम्पोर्टेंस इसलिए है क्योंकि हम किसी भी स्थान को सही से अक्षांश रेखाओं के ज़रिए ही लोकेट कर सकते हैं। अगर हम भारत की बात करें तो भारत के ठीक बीचों बीच से कर्क रेखा गुजरती है। अभी आप यहाँ पर देख लें, ये ग्लोब है। अगर हमने इसको मान लिया कि साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा है और यहाँ पे एक रफ फिगर बनाए इंडिया का, तो देखिए इंडिया के बीचों बीच से क्या होती है, कर्क रेखा यानी tropicofcancer गुजरती है। और ये किन किन स्टेट से होकर गुजरती है देख लिए। अगर हम वेस्ट से स्टार्ट करें ईस्ट की तरफ जाएं तो गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, ये आठ स्टेट हैं जिनसे होकर के tropicofcancer गुजरता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं latitude के बारे में और इम्पॉर्टेंट, अ, बातें थी जो मैंने आपको बता दिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग longitude यानी कि देशांतर पढ़ेंगे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए टेक केयर।